So hello guys, welcome to Govt.prepdesk. आज की अपॉर्चुनिटी बहुत ही ज़्यादा स्पेशल और बहुत ही ज़्यादा अमेजिंग होने वाली है, क्योंकि आज की इस वीडियो को देखने के बाद आपको ये पता लग जाएगा कि कैसे आप अपने आप को जॉब के लिए रेडी कर सकते हो। जी हाँ, बिल्कुल ठीक सुना आपने, क्योंकि जनरली क्या होता है, आप कहीं पे इंटरव्यू देने जाते हो, वो आपका रिज्यूमे पढ़ते हैं, उसको देखते हैं, फिर वो चेक करते हैं कि आपके पास कितना एक्सपीरियंस है, और ऑब्वियसली आप फ्रेशर्स होते हो, आपके पास एक्सपीरियंस नहीं होता है वो, और इस बेसिस पे आपको वहाँ पे रिजेक्ट कर देते हैं। सो अब आपको एक ऐसी अपॉर्चुनिटी चाहिए होती है जहाँ पे आप चीज़ों को सीख भी सको, आपके पास एक्सपीरियंस भी गेन हो जाए, और आपने जो एक्सपीरियंस गेन किया है वो किसी ऐसी ऑर्गेनाइजेशन का होना चाहिए कि अगर आप उसका एक्सपीरियंस कहीं पे यूज़ करो तो आपकी जॉब जल्दी से लगे और आपकी सैलरी बहुत ज़्यादा अच्छी हो जाए। सो इन सारी चीज़ों का ही सॉल्यूशन आज मैं आपके लिए लेके आया हूँ। और इस अपॉर्चुनिटी में एक खास चीज़ ये भी है कि इसको ग्रैब करने के लिए आपको यहाँ पे कोई इंटरव्यू और कोई एग्जाम नहीं देना है। आपको ये अपॉर्चुनिटी जस्ट आपको वीडियो लास्ट तक देखना है, फॉर्म को फिल करना है और इस अपॉर्चुनिटी आपको मिल जाएगी। बट उसके ऊपर फिर आपको काम कैसे करना है वो आपके ऊपर डिपेंड करता है। तो सबसे पहले तो इस वीडियो को सभी दोस्तों के साथ शेयर कर दो ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक ये वीडियो पहुंच पाए और ये वीडियो उनको हेल्प कर पाए। और यहाँ पे हायरिंग भी बहुत अच्छे नंबर पे हो रहे हैं, सो जितने मैक्सिमम लोगों के पास ये वीडियो पहुंच पाएगी उतने मैक्सिमम लोगों को यहाँ पे चांस मिलेगा इस अपॉर्चुनिटी को ग्रैब करने का। अब बात कर लेते हैं अपॉर्चुनिटी किस ऑर्गेनाइजेशन की तरफ से निकल के आ रही है। सो ये आपका DAE, Department of Atomic Energy, उसी का एक सब्सिडरी कंपनी है ecil, जो आपका स्टैंड करता है Electronic Corporation of India Limited, उसकी तरफ से निकल के आ रहा है। यहाँ पे इन्होंने अपनी ऑर्गेनाइजेशन के लिए अप्रेंटिसशिप प्रोग्राम निकाला है। अब अप्रेंटिसशिप प्रोग्राम क्या होता है, आप वहाँ पे जाते हो, काम को सीखते हो और आपको उसके बदले एक अच्छा स्टाइपेंड भी देखने को मिल जाता है। अगर ऑर्गेनाइजेशन बहुत अच्छा हो तो बहुत ज़्यादा अच्छा स्टाइपेंड यहाँ पे देखने को मिल जाता है। सैलरी जितना स्टाइपेंड भी यहाँ पे आपको देखने को मिल जाता है। इसके बाद आप वहाँ पे चीज़ों को सीखते हो कि काम कैसे होता है, एक ऑर्गेनाइजेशन रन कैसे होता है, और आपका ये अप्रेंटिसशिप वन ईयर का रहता है। तो इस वन ईयर में आपने जितनी भी सारी चीज़ें सीखी हैं और आज जैसा आपका परफॉर्मेंस रहा है उस बेस पे यहाँ पे आपको एक सर्टिफिकेट और एक एक्सपीरियंस लेटर प्रोवाइड किया जाता है, जिसको आप अपने रिज्यूमे में ऐड कर सकते हो और फर्दर जब अगर कहीं आप और इंटरव्यू लेने जाते हो तो आप उसको वहाँ पे शो कर सकते हो। सो इस तरीके से यहाँ पे इनका कुछ प्रोसेस होता है। और अब यहाँ पे हम बात कर लेते हैं कि कौन-कौन कैंडिडेट्स यहाँ पे इसको अप्लाई कर सकते हैं, मतलब यहाँ पे क्वालिफिकेशन क्या होने वाली है। तो यहाँ पे जिन्होंने अपनी इंजीनियरिंग डिपार्टमेंट में ग्रेजुएशन कंप्लीट कर रखी है वो कैंडिडेट यहाँ पे इसको अप्लाई कर सकते हैं। प्लस यहाँ पे जिन्होंने अपना diploma कंप्लीट कर रखा है वो यहाँ पे इसको अप्लाई कर सकते हैं। अब आपका ग्रेजुएशन और diploma किस डिपार्टमेंट में कंप्लीट होना चाहिए, होना चाहिए आपका mechanical, civil, electronics, electronics and communication, CSE, इन सभी डिपार्टमेंट से आपकी या तो ग्रेजुएशन कंप्लीट होनी चाहिए और या तो आपका diploma कंप्लीट होना चाहिए। नंबर ऑफ सीट्स भी आप यहाँ पे देख सकते हैं, ढाई सौ सीट्स यहाँ पे ग्रेजुएशन वालों के लिए और यहाँ पे एक सौ तेरह सीट्स हैं diploma वालों के लिए। अब बात करते हैं यहाँ पे स्टाइपेंड की, क्योंकि एक अप्रेंटिसशिप प्रोग्राम है तो यहाँ पे जो ग्रेजुएशन वाले कैंडिडेट है उनको यहाँ पे नौ हज़ार रुपये स्टाइपेंड मिलेगा और जो हमारे टेक्नीशियन, जो हमारे diploma वाले कैंडिडेट है उनको यहाँ पे आठ हज़ार स्टाइपेंड देखने को मिल जाएगा। इसके अलावा आगे बढ़ते हैं, बात करते हैं यहाँ पे एज लिमिट की। तो यहाँ पे उन्होंने मैक्सिमम एज लिमिट पच्चीस रखी गई है। इसके अलावा जो लोग S C S T category से बिलोंग करते हैं उनको एक्स्ट्रा एज रिलैक्सेशन देखने को यहाँ पे मिल जाएगा। इसके अलावा यहाँ पे आपकी जो ग्रेजुएशन और diploma जो कंप्लीट कर रखा है वो विद इन टाइम में ही आपने कंप्लीट किया होना चाहिए। ऐसा नहीं कि चार साल का कोर्स है और आपने उसको पाँच साल में कंप्लीट करा है, तो ये चीज़ नहीं होनी चाहिए। आपने अपने कोर्स को गिवन टाइम में ही कंप्लीट किया होना चाहिए।
इसके अलावा बात करते हैं यहाँ पे सबसे इंपॉर्टेंट कि यहाँ पे सिलेक्शन कैसे होगा, कि कैसे आप बिना किसी इंटरव्यू बिना किसी एग्जाम के इस अप्रेंटिसशिप को ग्रैब कर सकते हो। अब यहाँ पे जो आपने ग्रेजुएशन और Diploma अपना कंप्लीट किया है, आपने कुछ मार्क्स भी यहाँ पे अचीव किए होंगे, सो उन्हीं मार्क्स के बेसिस पे यहाँ पे आपका सिलेक्शन होने वाला है। अब आप यहाँ पे फॉर्म फिल करोगे तो आपको अपने सारे मार्क्स को वहाँ पे अपलोड करना पड़ेगा, सो इस दैट आपको वहाँ पे शॉर्टलिस्ट किया जा सके ताकि वो आपको कॉल कर सकें यहाँ पे ज्वाइन होने के लिए। सो इस तरीके से यहाँ पे कुछ इनका सिलेक्शन प्रोसेस रखा गया है। इसके अलावा वहाँ पे आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा, आपका एक मेरिट लिस्ट बनेगी और उसके बाद यहाँ पे आपको एक ज्वाइनिंग लेटर दे दिया जाएगा। इसके अलावा बात करते हैं इसके कुछ इंपॉर्टेंट डेट्स के बारे में। सो पाँच दिसंबर दो हज़ार तेईस से इसके फॉर्म भरना स्टार्ट हो चुके हैं और यहाँ पे इसके पंद्रह दिसंबर दो हज़ार तेईस के फॉर्म की लास्ट डेट होने वाली है। जितने भी कैंडिडेट जो इसके लिए इंटरेस्टेड हैं वो मेक श्योर जब इस वीडियो को देख रहे हो उसके तुरंत बाद इसके फॉर्म को अप्लाई कर देना, क्योंकि लास्ट डेट तक वेबसाइट्स बहुत ज़्यादा बिजी हो जाती हैं, सो फॉर्म फिल होने में यहाँ पे प्रॉब्लम हो सकती है। अब बात करते हैं आपको इसके फॉर्म को कैसे अप्लाई करना है। आपको ये फॉर्म इनकी ऑफिशियल वेबसाइट पर जाके फिल करना है, लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे रखा है, वहाँ पे जाके क्लिक करोगे इन, इनका ऑफिशियल पेज खुल जाएगा और वहाँ से आके सारी इन्फॉर्मेशन को पहले आप पढ़ सकते हो अच्छे से, कोई और डाउट्स हो तो आप वहाँ पे क्लियर कर सकते हो अपने, और उसके बाद वहाँ पे इसके फॉर्म को आप फिल कर सकते हो। इनकेस अगर आपको कोई डाउट आता है फॉर्म वगैरह फिल करने में तो आप मुझे कमेंट करके बता सकते हो, मैं आपके सारे डाउट्स को तुरंत वहाँ पे रिजॉल्व कर दूंगा। और अगर वीडियो पसंद आए तो इस वीडियो को लाइक जरूर करना और इस वीडियो को ज़्यादातर शेयर करना ताकि ये वीडियो सही कैंडिडेट तक पहुँच पाए जिसको इस अपॉर्चुनिटी की ज़रूरत हो। एंड गाइस मैं आपसे मिलूंगा नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट सरकारी जॉब अपडेट्स के साथ, तब तक के लिए गुड बाय, टेक केयर।